सकल घरेलू उत्पाद, ये शब्द जब आप सुनते हैं आपको लगता होगा कि कहीं पे बहुत बड़ा उत्पात मचा हुआ है, और राजकोषीय घाटा ये सुनकर तो आप बोलते होंगे कि चलिए टाटा। खैर, टाटा बाय बाय मत कीजिए। क्यों? क्योंकि ये आर्थिक चीजें समझना आपकी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। इनका प्रभाव आप पर कितना होता है आप इसका हिसाब तक नहीं लगा पाएंगे। खैर, हिसाब लगाना हमारा काम है। NewsClick के इस नए शो में हम इकोनॉमी का हिसाब किताब लगाएंगे और बहुत सरल तरीके से लगाएंगे ताकि आप सवाल उठा सके। जो लोग सत्ता में बैठे हुए हैं उनसे सवाल कर सके कि आपकी आर्थिक नीतियों का मेरे ऊपर क्या असर पड़ रहा है, हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए आप क्या कर रहे हैं, ये सवाल उठा सके। हम इस शो में हर रोज जो भी कहेंगे वो आपके रोटी कपड़ा मकान के साथ जोड़ेंगे और इस पहले एपिसोड में हम फोकस करेंगे आपके मकान पर। क्या आपका भी कभी सपना था कि आपका एक प्यारा सा छोटा सा घर होगा? क्या ये सपना आप हकीकत में बदलते हुए देख रहे हैं, या क्या बाकी मिडिल क्लास की तरह आपका भी ये सपना टूट चुका है? क्यों टूटा है, हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आंकड़े हमें ये बता रहे हैं। आप अगर आंकड़ा नंबर वन लीजिए, हमारे देश के टॉप तीस बड़े शहरों में इस वक्त लगभग बाईस लाख घर ऐसे हैं जो बिके नहीं हैं। अब कुछ घर तो हर एक बिल्डर के पास रहते हैं जो बिके नहीं होते हैं। लगभग आठ से ग्यारह महीने का हर बिल्डर स्टॉक रखता है। क्यों रखता है? क्योंकि आप अगर अचानक आ गए कि मुझे घर खरीदना है, उनके पास घर होना चाहिए जो आपको बेच सके। ऐसा हो सकता है कि बीच में सीमेंट ना मिले, स्टील ना मिले, ईंट ना मिले, या जो लेबर है वो गांव में वापस चले जाए कटाई और बुनाई के लिए। उस वक्त उनको क्या चाहिए कि घर का स्टॉक रहना चाहिए। लगभग हर बिल्डर आठ से ग्यारह महीने का स्टॉक रखता है यार, इसको हम इन्वेंट्री कहते हैं। मगर इस वक्त इन तीस शहरों में पता है कितना स्टॉक है? बयालीस महीनों का, यानी कि साढ़े तीन सालों का स्टॉक पड़ा हुआ है। साढ़े तीन सालों तक अगर एक भी घर नहीं बना तो भी इतने घर नहीं बिकेंगे। इसका मतलब साफ है कि मिडिल क्लास के लोग अभी घर खरीद नहीं रहे हैं। ये आज का मामला नहीं है, ये सिलसिला लगभग पिछले चार पांच सालों से चला आ रहा है और इससे हम निकल नहीं पाए हैं। आप देखिए, सरकार भी खुद मानती है कि अगर आप अफोर्डेबल हाउसिंग की बात करें, जो एक मिडिल क्लास आदमी खरीद सके, वो भी पैंतालीस लाख रुपए का घर है। लेकिन आप पैंतालीस लाख छोड़ दीजिए, आपका लक अच्छा है, आपने पच्चीस लाख के आसपास आपने कोई घर देख लिया हो, चाहे वो किसी छोटे शहर में हो या आप एन सी आर में हैं, बाहर की तरफ आपने एक घर खरीदा है, पांच लाख रुपए आपके पास है, आपके पास जमा पूंजी है या आपने अपने दोस्तों से, परिवार वालों से उधार लेकर कर लिया है, बीस लाख रुपए का आपका अभी भी लोन बाकी है।
तो पहले क्या होता था, बिल्डर लोग किसी थर्ड पार्टी से आपका लोन करवा देते थे। अब उनको थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। आप बैंक में जाए तो बैंक में भी अभी आपको लोन का रेट कितना मिलेगा, आठ परसेंट के आसपास मिलेगा। सबसे सस्ता जो होम लोन है एस बी आई दे रही है इस वक्त आठ दशमलव जीरो पांच पर। तो उसमें आपका EMI कितना है? बीस लाख का अगर आपने लोन लिया है तो हर महीने आपको बीस हजार रुपए देने पड़ेंगे अगले बीस साल तक। चलिए, इस साल तो आपने सोच लिया कि मैं बीस हजार रुपए हर महीने किसी तरीके से दे दूंगा, कपड़े नहीं खरीदूंगा, नहीं छुट्टी पे नहीं जाऊंगा, नया फोन नहीं खरीदूंगा, बीस हजार रुपए निकाल लूंगा कहीं से, और अगले कुछ सालों में मेरा इनकम बढ़ जाएगा, मेरी वेतन बढ़ जाएगी, मेरा धंधा अच्छा चलेगा, तब बीस हजार रुपए देना उतना मुश्किल नहीं होगा, तो EMI पे मैं लोन ले लेता हूं। लेकिन अगर आपका धंधा नहीं चल रहा है, अगर आपको डर है कि आपकी नौकरी जाने वाली है, अगर आपका इंक्रीमेंट दो साल से नहीं हुआ है, तो क्या आप लोन लेंगे? क्या आप EMI देने को तैयार होंगे बीस हजार का? नहीं ना। यही हो रहा है पूरे सेक्टर में। मिडिल क्लास के लोगों को इस वक्त मंदी का डर है, वो EMI पर लोन लेने को तैयार नहीं है, EMI पर घर खरीदने को तैयार नहीं है, और घर खाली पड़े हुए हैं, इन्वेंट्री बढ़े जा रहा है। साथ में एक और बड़ी समस्या है, जैसे मैंने पहले आपको कहा कि जब आप बिल्डर के पास जाते थे पहले, तो बिल्डर लोग थर्ड पार्टी से आपकी फाइनेंसिंग करवा देते थे। बहुत सारा फाइनेंसिंग सीधा बैंक से नहीं आता था, क्योंकि जिनकी आय रेगुलर नहीं है या जो पहले लोन नहीं ले चुके हैं उनको बैंक लोन देने से कतराते हैं। ऐसे लोगों को कौन फाइनेंसिंग देते हैं? N B F C, shadow bank, जैसे कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो, छोटे छोटे फाइनेंसिंग कंपनी हो, ये लोग लोन देते हैं। और ये सिर्फ जो होम लोन ले रहे हैं उनकी बात नहीं है। आप अगर Real Estate में जो डेवलपर्स हैं उनकी बात देखें तो पिछले एक साल में लगभग सौ परसेंट लोन जो डेवलपर्स को मिला है वो NBFC यानी कि शैडो बैंक से मिला है, बैंकिंग सेक्टर से नहीं मिला है। लेकिन NBFC को पैसा कहां से मिलता है? देखिए, जब आप बैंक में जाते हैं, अकाउंट खोलते हैं, वहां पर पैसा जमा करते हैं, तो उसी के आधार पर बैंक दूसरों को लोन देते हैं। लेकिन NBFC डिपॉजिट नहीं ले सकते, तो उनका पैसा कहां से आता है? वो बैंक से फंड उठाते हैं या म्यूचुअल फंड से फंड उठाते हैं और उनको इंटरेस्ट देते हैं, और ये पैसा वो हम लोगों को लोन पर देते हैं या Real Estate डेवलपर को लोन पर देते हैं। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बहुत लोग ऐसे हैं जिनको बैंक लोन नहीं देते हैं, उनको NBFC लोन देते हैं। इसका मतलब है NBFC जिनको लोन देते हैं वो थोड़ा रिस्की होता है, इसमें हर वक्त डर रहता है कि ये पैसा वापस नहीं आएगा। पिछले कुछ सालों में NBFCs का जो लोन पोर्टफोलियो है या लोन बुक है वो बढ़ता रहा है और ये रिस्की पोर्टफोलियो है। और इसका हमें अंदाज़ा लगा पिछले साल जब बहुत सारे NBFC के लोन ख़राब हो गए, यानी कि एनपीए हो गए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गए।
पिछले साल के सितंबर में एक बड़ा N B F C I L and F S में क्राइसिस हुआ। उन्होंने बैंक से पैसा उठाया था, म्यूचुअल फंड से पैसा उठाया था और लोन दिया था, लेकिन वो लोन का पैसा वापस नहीं आया तो उन्होंने डिफॉल्ट कर दिया। एक बड़े NBFC ने डिफॉल्ट कर दिया और सब बैंक म्यूचुअल फंड अब डर गए, उन्होंने NBFC को पैसा देना बंद कर दिया। तो पिछले साल से ये क्राइसिस शुरू हुआ है, NBFC को पैसा नहीं मिल रहा है और वो लोगों को लोन नहीं दे रहे हैं। इसके कुछ आंकड़े देखिए, personal loan, home loan, car loan, इसका तो आधा कर दिया है NBFC वालों ने। जो Real Estate डेवलपर को पैसे देते थे वो भी आधा हो गया है। दो हज़ार सत्रह अठारह में लगभग बावन हजार करोड़ रुपए लोन दिया गया था Real Estate डेवलपर्स को NBFC द्वारा, और वो दो हज़ार अठारह उन्नीस में आकर सिर्फ सत्ताईस हजार करोड़ हो गया, यानी कि अड़तालीस परसेंट नीचे चला गया है। तो Real Estate Sector पर दोहरी मार है। एक तरफ लोग घर नहीं खरीद रहे हैं क्योंकि वो EMI लेने से डरते हैं, और दूसरे तरफ पूरा जो NBFC सेक्टर है इसमें पैसे नहीं है तो वो लोन नहीं दे रहे हैं। हालांकि हाल ही में सरकार ने कुछ कोशिश की है, एक दस हज़ार करोड़ का स्कीम दिया है Real Estate को फंड बढ़ाने के लिए, लेकिन जानकार कहते हैं कि ये सिर्फ मरहम पट्टी है, असली बीमारी कुछ और है। और अगर Real Estate Sector में मंदी हो तो बहुत सारे अलग अलग इंडस्ट्री में मंदी आ जाती है, जैसे कि स्टील हुआ, सीमेंट हुआ, बदरपुर हुआ, ईंट हुआ, टाइल हुए, बाथरूम फिटिंग हुई, सब में बड़ा प्रॉब्लम होता है। लेकिन ये बात सिर्फ घर बनाने, खरीदने और बेचने की नहीं है, इसमें रोजगार की भी बहुत बड़ी बात आती है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन सेक्टर हमारे देश में ऐसा सेक्टर है जो बहुत लोगों को रोजगार देती है। मैं आर बी आई का कुछ डेटा आपको बताता हूं। दो हज़ार तीन चार में कृषि में लगभग सत्तावन परसेंट लोग जुड़े हुए थे और कंस्ट्रक्शन में सिर्फ पांच परसेंट। वही आकर दो हज़ार पंद्रह सोलह में कृषि में सिर्फ बयालीस परसेंट हो गए और कंस्ट्रक्शन में चौदह परसेंट। सो आप देखिए किस तरीके से सत्तावन परसेंट बना बयालीस परसेंट और पांच परसेंट बना चौदह परसेंट। लेकिन ये तो बस आंकड़े हैं। आपने अपनी जिंदगी में देखा होगा आपके घर के पास कंस्ट्रक्शन साइट पर किस तरीके से मजदूर आते हैं गांव से, वहीं पे रहते हैं, झुग्गी बनाते हैं, कोई रेडी वाले लग जाते हैं, कोई चाय बेचता है तो कोई अंडा बेचता है, दो दो सिम कार्ड खरीद लेते हैं ये मजदूर, एक से फोन लगाते हैं गांव में तो दूसरे पे गाना सुनते हैं, अपने देश का गाना, भोजपुरी गाना। और घर में क्या होता है, पैसे आते हैं, उस पैसे से छत का मरम्मत हो जाता है, अनाज खरीद लेते हैं, बच्चों को स्कूल में पढ़ा लेते हैं, माताजी का मोतियाबिंद का चिकित्सा हो जाता है।
और इसके चलते गांव में मांग बढ़ती है। अब क्या हुआ है, जिस तरीके से Real Estate Sector में मंदी हुई है, नौकरियां चली गई है, इतनी तेजी से नौकरियां गई है कि गांव की मांग कम हो गई है। एच एस बी सी का लेटेस्ट जो रिपोर्ट है उसमें कहा जा रहा है कि जो मजदूरी मिलती है कंस्ट्रक्शन सेक्टर में वो बहुत तेजी से नीचे चली गई है। और अगर कंस्ट्रक्शन सेक्टर में मजदूरी कम मिल रही है गांव में, तो आप सोचिए जब वही मजदूर खेत में जाता है तो बड़ा किसान क्या कहता है कि इतनी मजदूरी मैं नहीं दे पाऊंगा, और उसके पास कोई चारा नहीं रहता है। तो एग्रीकल्चरल वेजेस यानी कि कृषि में जो मजदूरी मिलती है वो भी नीचे जा रहा है। अब आप बोलेंगे भैया मेरी इतनी मुश्किलें हैं इस वक्त, मैं गांव के गरीबों के बारे में नहीं सोच सकता, बाद में सोचूंगा। लेकिन ये आपकी गलती होगी। क्यों? क्योंकि जब गांव के गरीब चीज़ें खरीदना बंद कर देते हैं, जब बिस्किट खरीदना बंद कर देते हैं, बनियान खरीदना बंद कर देते हैं, मोटरसाइकिल खरीदना बंद कर देते हैं, साबुन खरीदना बंद कर देते हैं, तब परेशानी उन कंपनियों को होती है जो ये चीज़ें बेचते हैं। और हो सकता है आप ऐसी कंपनी में काम करते हो जो बिस्किट बनाती हो, मोटरसाइकिल बनाती हो, साबुन बनाती हो, और जब इनकी मांग कम हो जाती है तब क्या होता है, आपके बॉस बोलते हैं कि इस साल बहुत मुश्किल है, इंक्रीमेंट नहीं हो सकता है, या कहते हैं कि भैया आपको दो घंटे ज़्यादा काम करना चाहिए, देखो शर्मा जी लेट तक काम करते हैं, तुम नहीं करते हो, और ऐसा रहा तो आपकी नौकरी जाएगी। तो उनकी मांग, गरीबों की मांग कम होती है तो आपकी नौकरी खतरे में आ जाती है। ये समझिए, मांग ऐसी चीज़ है जिसमें सबके तार साथ में जुड़े हुए हैं। तो ये चीज़ आपके दिमाग में बिठा लीजिए। इकोनॉमी का हिसाब किताब यही है कि पूरा इकोनॉमी कनेक्टेड है। आप अगर सोचे कि गरीब गरीब रहेगा तो मैं अमीर रहूंगा, ऐसा नहीं हो सकता है। अंत में क्या होता है कि डिमांड जब कम होता है तब सप्लाई को भी कम होना पड़ता है। यही हुआ है Real Estate Sector में। Real Estate Sector में मांग कम हुई तो Real Estate Sector ठप हो गया, नौकरियां वहां पर कम हुई तो आपकी नौकरी खतरे में इस वक्त। ये याद रखिएगा। आज का एपिसोड यहीं तक, लेकिन आज के एपिसोड से एक चीज जरूर कीजिएगा, सवाल उठाइएगा, सरकार से सवाल उठाइएगा और सत्ताधारियों से सवाल उठाइएगा।